सल्मान खान की शो को देखने के लिए क्या आप देने पड़ेंगे पैसे बिग बॉस ओटीटी 3 को लेकर काफी चर्चा हो रही है यह सीजन भी काफी लाइम नाइट में बना हुआ है जो पहले बताया गया था कि नया सीजन इस साल नहीं आएगा तब भी चीजें लाइम बेट कर रहे थे अब वही नया अपडेट आया है जिसके मुताबिक कहा जा रहा है कि बिग बॉस ओटीटी का ये सीजन जल्द ही शुरू होने वाला है खबरे हैं कि ये वाला सीजन जून के पहले हफते में शुरू हो जाएगा हाला कि नई रिपोर्ट से ये भी पता चला है कि बिग बॉस ओटीटी का आने वाला सीजन स्ट्रीम करने के लिए आपको पैसे चुकाने पड़ेंगे ये मुफ्त में नहीं दिखाया जाएगा जी हां जियो सिनेमा पर स्ट्रीम होने वाला बिग बॉस ओटीटी 3 इस साल फ्री में आप नहीं देख पाएंगे इसका मत पताया कि बिग बॉस के लिए जल्द ही जियो टीम 25 अप्रेल को बड़ी अनाउंसमेंट कर सकती है कुछ पेट कंटेंट की अनाउंसमेंट की जाएगी और बिग बॉस OTT 3 देखनी के लिए अब पैसे लग सकते हैं वही बही बिग बॉस के फान्स के लिए खुशकबरी भी है क्योंकि कुछ रिपोर्ट का कहना है कि बिग बॉस OTT के सेट पर काम शुरू हो चुका है जिसके बाद फान्स की खुशी का ठिकाना नहीं है अला कि इस नए OTT सीजन को सलमान खान होस्ट करेंगे या नहीं इस बारे में अभी कोई अपडेट नहीं है लेकिन सलमान के बिना बिग बॉस बिल्कुल अधूरा होता है फान्स तो यही चाहते हैं कि उनके प्यारे भाईजान ही बिग बॉस को होस्ट करें वहीं अब तक बिग बॉस OTT 3 के लिए काफी सारे कंटेस्टेंट को अप्रोच किया गया है जिसके लिस्ट भी धीरे-धीरे सामने आ रही है अला कि अभी फाइनल लिस्ट क्या होगी इसकी कन्फरमेशन किसी को नहीं है वहीं जो लोग नहीं जानते हैं उनको ये भी बता दी कि बिग बॉस OTT सीजन 1 की विनर दिव्या अगरवाल थी जिसके बाद उन्हें काफी पॉपिलाइटी मिली वहीं बिग बॉस OTT 2 जो था वो काफी सूपर हिट था जिसके विनर और एलविश ने किस तरह जलबा विख चानल को सब्सक्राइब करें और अगर आप इस वीडियो को हमारे फेस्बुक पेज पर देख रहे हैं तो इससे भी जल्दी से फॉलो करें